So hello everyone, I am Riddhi Roy and you are watching Sky Is The Limit. Students मुझे कमेंट कर रहे थे कि भैया हम लोगों को ONLINE EXAM ONLINE EXAM होना चाहिए, ऑनलाइन सेमेस्टर होना चाहिए, हम लोगों को ऑफलाइन सेमेस्टर ना हो, ये हो वो हो। तो अभी आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए मैं और मेरे कोई टीम्स, कोई अभी जो स्टूडेंट्स है वो अभी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स उनको सपोर्ट भी कर रहे हैं। ऑलरेडी ऐसा होगा, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था ऑलरेडी 4700-800 तो साइन कर चुके थे पिटीशन। तो आप भी अगर चाहते हैं पिटीशन साइन कर पाएंगे। स्टूडेंट्स अभी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। वेस्ट बंगाल एजुकेशन जो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के डिपार्टमेंट है उनको अभी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ बोला जा रहा है ऑफलाइन एग्जामिनेशन ना लेके ऑनलाइन एग्जामिनेशन लेने के लिए। तो वीडियो को अंत तक देखिए, क्यों हो रहा है प्रोटेस्ट आपको पता चलेगा। ऑनलाइन में क्या बोल रहे हैं, क्या स्टूडेंट्स डिमांड कर रहे हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा। उसके साथ साथ अभी एक और भी इंपॉर्टेंट अपडेट है, वो भी मैं वीडियो का एंड पे आपको दूंगा। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखना और डेफिनेटली उनको सपोर्ट करना, यही मैं आशा रखूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। तो चलिए ज्यादा समय, समय ना लेते हुए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए हम लोग वन बाय वन देख लेते हैं यहाँ पे इस पिटीशन में स्टूडेंट्स क्या डिमांड कर रहे हैं। We study in online mode, we want online semester examination for every university students, यही अभी डिमांड किया जा रहा है। स्टूडेंट्स क्वेश्चन करेंगे भैया आपने साइन किया है या नहीं, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे लिख के रखा है, आप देख सकते हैं ये वाला पेज मैंने यहाँ पे इसे यहाँ पे ही सेव करके रखा है जहाँ पे मैंने साइन किया था। Riddhi Roy signed 6 minutes ago, मैंने अभी साइन किया है। मैं चाहता हूँ कि जितने मेरे सब्सक्राइबर्स हैं इसको डेफिनेटली सपोर्ट करें, जो चाहते हैं डेफिनेटली जो चाहते हैं कि ऑनलाइन में एग्जामिनेशन हो, जो चाहते हैं ऑफलाइन एग्जामिनेशन हो, वो अगर ना सपोर्ट करना चाहे तो ना सपोर्ट कर सकते हैं। पर जो जो स्टूडेंट्स चाहते हैं कि ऑनलाइन मोड पे क्लासेस हुआ है, सिलेबस खत्म नहीं हुआ है, वो अगर चाहते हैं कि ऑनलाइन सेमेस्टर हो एग्जामिनेशन, तो डेफिनेटली इसको सपोर्ट किया जाए। क्या बोला जा रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पे, Covid condition is in stable condition in our state but not fully examined. Our study is going through online mode. Many supply exams are going to be held as we know that UGC provides guideline to conduct odd semester examination in March. Our preparation is not yet as our syllabus is huge and we have less time to cover it, जो कि सही डिमांड किया जा रहा है कि इस टाइम के अंदर यूजीसी जहाँ पे बोल रहे हैं कि मार्च में एग्जामिनेशन हो, हम लोगों का सिलेबस ही कंप्लीट नहीं हुआ है, हम लोगों का क्लासेस एक महीना लेट में चालू हुआ है, जहाँ पे अदर स्टेट का एक महीना पहले चालू हुआ था। तो अभी टाइम भी कम है, इतना ह्यूज सिलेबस है, हम लोग कैसे कंप्लीट करेंगे, कैसे ऑफलाइन मोड पे एग्जामिनेशन हो सकता है। Our PG admission is ongoing in many universities. We face many difficulties to study in online mode. As per the news sources, one of our state university is going to hold odd semester examination in offline mode. They teach us in online and they want to examine us in offline mode. This is unfair. मतलब बोला जा रहा है वन अगर सेंटेंस में मैं बोलूँ तो online class is equals to online examination, online semester, यही अभी डिमांड किया जा रहा है। कोई कोई यूनिवर्सिटी ऐसे हैं जो बोल रहे हैं, अभी तक कंफर्मेशन कोई यूनिवर्सिटी नहीं दी है कि ऑफलाइन में एग्जामिनेशन लेंगे, पर कोई कोई यूनिवर्सिटी ऐसे हैं, मेनली कौन से यूनिवर्सिटी, कौन यूनिवर्सिटी आपको पता है, मैं नाम नहीं बोल रहा, वो बोल रहे हैं कि अभी ऑफलाइन में एग्जामिनेशन लेंगे। अदर यूनिवर्सिटीज़ अभी इसके बारे में कोई भी कॉमेंट नहीं किए हैं। तो स्टूडेंट्स अभी यही बोल रहे हैं कि अगर ऑफलाइन में क्लासेस होता तो हम लोगों को ऑफलाइन में एग्जामिनेशन देने का कोई भी प्रॉब्लम नहीं था। अभी क्लासेस ऑनलाइन में हुआ है, सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है, तो डेफिनेटली हम लोग ये रिक्वेस्ट करते हैं। किनको रिक्वेस्ट किया जा रहा है आप देख सकते हैं, west Bengal higher education department को ये बोला जा रहा है। तो वो अभी बोल रहे हैं कि हम लोग अभी चाहते हैं कि जो सप्ली एग्जाम है एज वेल एज जो ऑड सेमेस्टर एग्जामिनेशन है, सभी यूनिवर्सिटी इस बार भी ऑनलाइन मोड पे हो, ताकि स्टूडेंट्स के लिए अच्छा हो, सिलेबस जिनका ना कंप्लीट हो वो भी अच्छे से एग्जाम दे पाए, सभी के लिए पॉसिबल हो एग्जामिनेशन देना। तो इस बार भी ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए ये सेमेस्टर में भी अभी बोला जा रहा है, स्टूडेंट्स की तरफ से बोला जा रहा है। तो मैं चाहूँगा डेफिनेटली, मैंने ऑलरेडी साइन कर दिया है, आप देख सकते हैं, तो डेफिनेटली आप जाइए यहाँ पे साइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। जो जो स्टूडेंट्स चाहते हैं कि उनको सपोर्ट करना है आपको, डेफिनेटली जाके आप ये साइन कीजिए। टेन थाउजेंड डेफिनेटली साइन होना चाहिए। यहाँ पे ऑलरेडी वो लोग फाइव थाउजेंड रीच कर जाएंगे जब मैं ये पोस्ट करूँगा, I hope. तो आप डेफिनेटली जाइए, सपोर्ट कीजिए, अपने फ्रेंड्स ग्रुप पे सपोर्ट कीजिए, अपने फ्रेंड्स ग्रुप पे ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि सभी को पता चले कि अभी साइन चल रहा है। सभी ग्रुप्स पे जितने मेरे सब्सक्राइबर्स हैं ये वीडियो को शेयर करना ताकि सभी ये जो वीडियो है इनको, ये वीडियो को सपोर्ट करें एंड इनको डेफिनेटली सपोर्ट करें। कुछ स्टूडेंट्स मुझे कमेंट किए थे इंस्टाग्राम में, बोल रहे थे कि भैया हम लोगों को हेल्प कीजिए, मैंने आपका हेल्प किया क्योंकि मैं डेफिनेटली स्टूडेंट्स के फॉर्म में हूँ इन एवरी सिचुएशन। तो ये हो गया साइन के बारे में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। इनका ऐप भी जो है फेसबुक पेज, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप डेफिनेटली वहाँ पे भी जाके उनको सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये हो गया। अब चलिए एक और जो न्यूज़ है मैं वो भी आपको बता देता हूँ कि लाइब्रेरी ओपन हो रहा है अभी ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी से। कहाँ पे हो रहा है, क्या बोला जा रहा है, वो भी हम लोग देख लेते हैं। तो ये जो न्यूज़ आप देख सकते हैं यही समय नाम का पेपर में आया है, ई पेपर है यही समय। यहाँ पे बंगाल में लिखा है, तो पहले मैं बंगाल में बता देता हूँ, उसके बाद मैं हिंदी में थोड़ा आपके लिए बता दूंगा जो जो मेरे हिंदी व्यूअर्स हैं। तेईस तारीख तक की खुलबे लाइब्रेरी, मतलब लाइब्रेरी क्या तेईस जनवरी से ओपन होगा, यह भी अभी यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है। এই সময় বর্ধমান করোনা সংক্রমণ রোধে আচমকা থমকে গিয়েছিল সব স্কুল, কলেজ, আদালত, ট্রেন, বাস, বিমান থেকে শুরু করে কার্যত সব কিছুরই যাত্রা স্থগিত হয়ে গিয়েছিল। তারপর লকডাউন পর্ব কাটিয়ে গণপরিবহন, আদালত, অফিস কাচারি, এমনকি সিনেমা অবধি ওপেন হয়ে গেল, রেস্তোরাঁ ওপেন হয়ে গেল। খোলা হলেও গ্রন্থাগারের দ্বার বন্ধই। বইপ্রেমীদের প্রশ্ন, সব যখন খোলা হচ্ছে তখন লাইব্রেরি কেন বন্ধ? डेफिनेटली यहाँ पे बोला जा रहा है, क्या बोला जा रहा है कि school college ऑफिस सब कुछ, ट्रेन बस सब कुछ ओपन कर दिया गया है, फ्लाइट भी ओपन कर दिया गया है, सिनेमा हॉल रेस्टोरेंट भी ओपन कर दिया गया है। तो अभी जो लाइब्रेरीज है, लाइब्रेरीज क्यों बंद है, अभी क्वेश्चन आ रहा है। लाइब्रेरीज कब तक ओपन होगा क्वेश्चन आ रहा है। সমস্যায় পড়েছেন প্রতিযোগিতামূলক পরীক্ষার পরীক্ষার্থীরাও, जिन जिन लोगों को प्रिपरेशन लेना है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए उनको प्रॉब्लम हो रहा है, কারণ ওই সব পরীক্ষার জন্য জরুরি সব বই কেনা অনেক ছেলেমেয়ের পক্ষে সম্ভব নয়। এই পরিস্থিতিতে গ্রন্থাগার মন্ত্রী সিদ্দিকুল্লাহ চৌধুরী অবশ্য আশার কথা শুনিয়েছেন। তিনি জানান, আগামী তেইশ জানুয়ারি লাইব্রেরি খোলা হতে পারে, প্রাথমিকভাবে সিদ্ধান্ত হয়েছে। তার কথায় কোনো পরিস্থিতিতে লাইব্রেরি বন্ধ করতে হয়েছিল সেটা সকলের জানা। मतलब which situation में, मतलब किन सिचुएशन में लाइब्रेरी बंद करना पड़ा था सबको पता है। हम लोग सोच रहे हैं कि 23 जनवरी से लाइब्रेरी ओपन कर पाएंगे। जो जो स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको बुक्स खरीदने में प्रॉब्लम है, उनको आ, मतलब जो महंगा महंगा बुक होता है, जो जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देना चाहते हैं, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो लाइब्रेरी डिपेंडेंट है, तो वो स्टूडेंट्स के लिए डेफिनेटली लाइब्रेरी ओपन किया जाएगा। कब ओपन किया जाएगा? बोला जा रहा है कि फिफ्टी परसेंट करके, मतलब जो पढ़ना चाहते हैं लाइब्रेरी में आके फिफ्टी परसेंट करके एंट्री कर सकते हैं, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं। मास्क एंड सोशल डिस्टेंसिंग ये कंपलसरी है। उसके साथ साथ तेईस जनवरी से ओपन हो सकता है लाइब्रेरी। ये अभी क्लियर मैसेज दे रहा है जो लाइब्रेरी मिनिस्टर है वो अभी यही मैसेज दे रहा है सभी स्टूडेंट्स को, जो जो मतलब पढ़ना चाहते हैं लाइब्रेरी में जाके, सभी के लिए बोला जा रहा है। तो तेईस जनवरी से होपफुली यूनिवर्सिटीज़ का भी लाइब्रेरी ओपन हो जाएगा। तेईस जनवरी से, मैंने आपको फिर से बता दिया, तेईस जनवरी से अगर ओपन हो गया लाइब्रेरी तो स्टूडेंट्स के लिए अच्छा होगा। जो जो स्टूडेंट्स एक्चुअली लाइब्रेरी में जाके पढ़ते हैं, लाइब्रेरी डिपेंडेंट जो जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा एक न्यूज़ है। तो यही दो न्यूज़ मुझे देना था। डेफिनेटली आप पिछले वाला जो मैंने न्यूज़ दिया उनको भी सपोर्ट कीजिए, एंड लाइब्रेरी भी आपका तेईस जनवरी से ओपन होगा, तो जो जो स्टूडेंट्स लाइब्रेरी से बुक बोरो करना चाहते हैं आप रेडी रहिए। तेईस तेईस जनवरी से अगर ओपन हो तो डेफिनेटली आप लोगों के लिए अच्छा है। एंड फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट्स करके अलाउ किया जाएगा, सभी को एक साथ नहीं किया जाएगा, पर लाइब्रेरीज ओपन होंगे। तो यही था आज का वीडियो। दो बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट मैंने आपको बताया, कब अब कॉलेज ओपन होता है, कब क्या होता है, स्कूल कब रीओपन होता है, इसके बारे में तो अपडेट मैं देता रहूंगा। चैनल के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करना। वो जो मैंने पिटिशन साइन कर, करने के लिए आप लोगों को बताया, पिटिशन भी आप साइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा डेफिनेटली मुझे कमेंट करके बताना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नए वीडियो के साथ फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।